आवाज़ विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है और विशेष में इस समय हमारे साथ जो शख्सियत है, एक ऐसे बुजुर्ग जो इस वक्त भी युवा की तरह एक बेहतर भारत के निर्माण में अपने आप को दिए चले हैं। वैसे वे अपने प्रशासनिक कार्य से तो सेवानिवृत्त हैं, लेकिन अपने सामाजिक दायित्व से और एक बेहतर भारत के निर्माण के दायित्व से आज भी वे दूर नहीं हैं। उसे बराबर अपनी पूरी जिम्मेदारी से निभा रहे हैं। परिचय के बिल्कुल मोहताज नहीं है, चेहरा आपके सामने स्क्रीन पर है। आप है सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति BG Kolse Patil साहब। कोलसे पाटिल सर से ये बातचीत शुरू करते हैं। साहब, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। एक बड़ी बात इस समय पूरे देश में चल रही है। एक तो Corona का कहर है और दूसरा कहर ये भी है कि असहमति की जो आवाज़ है, क्या लगता है आपको, इतने बरसों आपने न्याय व्यवस्था के साथ दिए हैं, क्या हमारा कानून, हमारा लोकतंत्र असहमति की आवाज़ को रोकता है?
पहली तो बात ऐसी है
जी।
कि जिन मोदी शाह ने हमेशा अपने गुजरात के कार्यकाल में और देश के कार्यकाल में सिर्फ आदमियों को मारने का काम किया है। जस्टिस कृष्णा अय्यर और जस्टिस सावंत का आयोग का रिपोर्ट है कि
मतलब जो 2002 के समय में आया था,
दो दो के समय आया था कि उन्होंने कहा कि इनको मास मर्डर में प्रोसिक्यूट करना चाहिए और इन्हें किसी भी संविधान पद, संवैधानिक पद पर नहीं बिठाना चाहिए। तो इनका इतिहास ऐसा है। तो आज Corona आया तो भारत के लोगों की इतनी चिंता, मोदी शाह को मुझे ताजुब हो गए कि डायल टोन बजा रहा, बज रहा है, सब चारों ओर चल रहा है। तो इसके, उनकी इसके पीछे छल कपट नीति है।
कैसे?
आज देश भर में जो हमारे मुस्लिम बहनें बेटियां संविधान के दायरे में अहिंसात्मक शाहीन बाग नाम से आंदोलन कर रही है, उनको कुचल के, वो आंदोलन कुचलने के उन्होंने कई प्रयास किए। दिल्ली का दंगा वही एक प्रयास था। कपिल मिश्रा का भाषण है, उसने पुलिस को चैलेंज किया था कि इनको उठाओ, शाहीन बाग के महिलाओं को उठाओ, तुम नहीं उठाएंगे तो हम उठाएंगे। तो ये उनकी साजिश थी, वो वहाँ वो कामयाब नहीं हुए, इसलिए उनका Corona पर लक्ष्य गया। मैं मोदी शाह को पूछना चाहता
तो आप Corona को कोई स्वास्थ्य से जुड़ी आपत्ति नहीं मानते?
बिल्कुल Corona का जो भी लोग बाहर से आए वो Corona लेके आए थे, भारत का कोई Corona ग्रस्त नहीं था। छुटपुट घटनाएं होगी, अरे 135 करोड़ में 50 अस्सी शंबर सौ लोग समझो कि उनको Corona की बाधा हुई है, तो वो बाहर के लोग आए, उनके कारण वो बाधा हुई है। एक दूसरी बात ऐसी है कि मोदी शाह को मैं सवाल करता हूं कि पहले दो साल में मोदी शाह के कार्यकाल में चौबीस हजार किसानों ने आत्महत्या करी, उसके बाद आपने आंकड़े देना बंद करे। रोजगार की अवस्था सत्तर सालों से बुरी है आज। हर दिन दो साल के कम उम्र वाले दो हजार बच्चे मरते हैं। हर दिन हम भूख बड़ी में, कुपोषण में, दुनिया में हमारे नंबर वन है। पाकिस्तान का और बांग्लादेश का भी जीडीपी एंड हमारे पर कैपिटा इनकम भारतीयों से ज़्यादा है। हर दिन भारत से आपके कपट नीति से कारण 1100 लोग भारत छोड़ के जा रहे हैं। मोदी शाह के दबाव के कारण हो या कुछ गलत नीति के कारण हो, 10 लाख डॉलर के ऊपर संपत्ति वाले 25,000 लोगों ने देश छोड़ा छोड़ा है और वो दूसरे देश के नागरिकता लेके बैठे हैं। आज बैंकों में, यानी एक ऐसा एक अकाउंट होता है जिसको बोलते हैं कि एक फ्रॉड या करप्शन का अकाउंट होता है, जो 2012-13 में बासठ हजार करोड़ का था, वो अब 14 लाख कई हजार करोड़ का हो गया है। तो रिजर्व बैंक को नो, ये फ्रॉड है, उसको एक अकाउंट का नाम है, उसको बोलते हैं कि सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस।
मतलब इसको डूबा हुआ कर्ज कहें। अच्छा, अच्छा,
वो सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस 2013-14 में सिर्फ बासठ हजार करोड़ के थे। वो भी अच्छा नहीं है, बुरा ही है वो, लेकिन इनके ज़माने में आने के बाद, ये आने के बाद वो कहाँ गया? चौदह लाख तीन हजार पाँच सौ बयालीस और कुछ करोड़ करोड़ है। तो ये सरासर करप्शन है। आपने सत्तर साल में सभी सरकारों ने मिलके पचास लाख करोड़ का कर्जा किया था, आपने वो अस्सी लाख करोड़ तक दिया है।
आपने उद्योगपतियों को, पूंजीवादियों को ये पाँच साल में कर्ज माफी, कर माफी, ब्याज माफी, कई बहाने बनाकर पचास लाख करोड़ का सहूलत दिया है, सहूलत दी है। आपके कारण सभी बैंक का डूब रही है। आप कई गुना एनपीआर बढ़ा है और सार्वजनिक उद्योग आप बेच रहे हैं। कुदरती संपत्ति आप मिट्टी मोल भावने भाव में आपके ही चंद उद्योगपतियों को दे रही है। और न्याय संस्था कहती है कि अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस कहते हैं कि हमारा सुप्रीम कोर्ट रिमोट कंट्रोल से चल रहा है। ऐसे कई घटनाएँ हैं जो देश के सामने आनी चाहिए। पुलवामा में आपको शर्म आनी चाहिए कि आपके नाक के तले हजार सैकड़ों किलो आरडीएक्स आता है और हमारे सैनिक मारे जाते हैं। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं आपको। उरी में आए हुए आतंकवादी पुलिस स्टेशन में सहारा लेते हैं तो उनको पकड़ के ट्रायल करने में क्या दिक्कत थी आपको? इस देश की हालत इतनी बुरी कर दी आपने, बैंक का सब तोटे में है, कई सार्वजनिक संस्था है सब घाटे में है। ओएनजीसी जैसा सार्वजनिक उद्योग सबसे ज्यादा प्रॉफिट में था, उसको आपने बर्बाद कर दिया कि इतना देश, इतनी देश की सभी चारों ओर से बर्बादी करी और कहते Corona के लिए सब फंक्शन बंद करो, इकट्ठा आना साथ आना बंद करो। अरे हर दिन 2000 बच्चे मिलते, एक जम, जंबो जेट जब गिरता है तो 300 लोग मरते हैं, तो दुनिया में खबर होती है। हमारे 2000 बच्चे हर दिन मरते हैं, तुम्हारा मीडिया, तुम्हारे पूंजीपति, तुम्हारे आर्यभट्ट ब्राह्मणवादी, और तुम क्या कर रहे? तो ये Corona एक बहाना है, सभी देश के उनके खिलाफ खड़े हुए आंदोलन ये निशाना है।
जी आ, आ, मतलब ये जो सब चल रहा है, जिस जिन आंदोलनों की बात हो रही है, आ, आप भी कह रहे हैं कि भाई Corona ये एक बहाना है, लेकिन इन आंदोलनों को दबाना है। हम ये समझना चाह रहे थे कि ये जो असहमति की आवाज़ है जो कि सरकार की नीतियों के खिलाफ उठती है, क्या इसके लिए लोकतंत्र में कोई स्पेस है भी या नहीं, या कानून में कोई स्पेस है भी या नहीं? क्योंकि आपने इतना वक्त कानून के साथ गुजारा है।
इन, इनके, इनके राज में, इनके कार्यकाल में प्रजातंत्र की बात करना ये मूर्खता है। एक दूसरे जो नए तीन कानून लाए, सीएए, एनपीआर, एनआरसी, अभी ये कानून आपने लाने के बावजूद आप क्या कहते हैं कि हम 2000 उन्नीस यानी बारह बारह उन्नीस को इन्होंने एक कानून बनाया जिसका अमल एक एक बीस को शुरू हुआ। वो कहता है कि अधिकारी जाके एनपीआर में क्या क्या पूछेगा, क्या क्या इंक्वायरी करेगा, और वो जो उन्होंने दिए हुए मुद्दे हैं, हमारे लोग उन मुद्दों के, उन मुद्दों पर उत्तर दे ही नहीं सकते, उनके पास पेपर है ही नहीं। और आप राज्यसभा में आप बोलते हैं कि पेपर दिखाने की जरूरत नहीं, तो ये कानून वापस ले लो ना, अमेंडमेंट रूल्स सिटीजनशिप, और उसके बाद में तो वो आप कहाँ ले जा रहे हैं हमको, कितने झूठ बोल रहे हैं हम। आप ये 2020 को एन्यूमरेटेड मैनुअल इंस्ट्रक्शंस, वो मैनुअल इंस्ट्रक्शंस लेके वो जो भी जाएंगे, मेरे ख्याल से सिर्फ संघ के लोग जाएंगे घर घर, क्योंकि आपके पास लोग है कहाँ। पिछली जो खाने से ये, ये हो गया, संख्या की आबादी की मोजमाप हुआ तो 30 लाख कर्मचारियों ने काम किया। अभी आपने एनआरसी किया आसाम में तो बावन हजार लोग काम पे रहे थे, और आज आपने उन वहां से पहले 1 करोड़ लोग बाहर निकाले थे, उसके बाद चालीस करोड़, 40 लाख निकाले, अभी 19 लाख लोग निकाले। कौन है वो लोग? अरे 11 लाख तो दलित है, हिंदू जिसको हम कहते हैं, तुम, तुम कहते हैं, हम तो नहीं कहते, वो 11 लाख है, 4 लाख आदिवासी है और चार साढ़े चार लाख मुस्लिम है। आप तो कहते थे कि सब आसाम में घसे क्या करेंगे, घुसपैठियों को चुन चुन के बाहर फेंकेंगे। किसको फेंक रहे तुम? हिंदुओं को फेंक रहे और उनको डिटेंशन सेंटर की आप हवा दिखा रहे हैं, उसमें 70% महिला है। तो जो आसाम का पैटर्न है वही देश में होने वाला है। तो आप करोड़ों लोगों को परदेशी नागरिक पहले तय करेंगे, ठहराएंगे, बाद में उनको बोलेंगे आपको हम नागरिकता देते हैं, तो इसमें जो समय जाएगा उसमें आप 2024 का इलेक्शन जीत लेंगे।
एक एक बात साहब ये कही जाती है कि 2003 में जब ये संशोधन हुआ नागरिकता का नागरिकता कानून में, और उस समय में जो एनपीआर और एनआरसी का जो रूल आया उसके उससे जुड़ा हुआ, तो कई बार हम लोग जो अन्य लोगों से बातचीत करते हैं तो वो कहते हैं कि ये रूल ही वास्तव में गैर कानूनी है।
बराबर बराबर है।
आपकी मान्यता कैसी है?
ये गैर कानूनी इसलिए क्या किया, तो इसलिए कांग्रेस ने उसके ऊपर अमल नहीं किया। लेकिन वही 2003 का वाजपेयी ने किया कानून का आधार लेकर ये आगे बढ़ रहे हैं और ये आगे लोगों को एनआरपी एनपीआर के माध्यम से उनके माँ-बाप की जन्म तारीख या जन्म ठिकान पूछेंगे, वो हमारे पास नहीं है, मेरे पास भी नहीं है। यदि ये लोगों के पास नहीं है तो ये क्या करेंगे, घर में जाएंगे, वो फॉर्म है वो भर, भरने की कोशिश करेंगे। वो फॉर्म वो हमारे लोग सब फॉर्म नहीं भर सकते, तो आधा भरा हुआ फॉर्म लेके तहसील ऑफिस में जाएंगे, वहाँ कोई भी संघ के लोग बैठ के ये छाननी करेंगे और जिनके फॉर्म पूर्ण भरे नहीं है उनको नोटिस देंगे कि आप आके ये मालूमात करो, ये फॉर्म भरना है। इनके हमारे पास वो नहीं है तो हमारी केस वो फॉरेन ट्राइब्यूनल को भेजेंगे और फॉरेन ट्राइब्यूनल को भेज के फॉरेन ट्राइब्यूनल भी है ये पेपर मांगेंगे हमको, वो हमारे पास नहीं है तो हमको फॉरेनर तय करेंगे वो। तो ये किसके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं तुम? ये मुस्लिमों के खिलाफ है, ये कानून मुस्लिमों के खिलाफ है, ये हंड्रेड परसेंट बहाना है।
अच्छा, लेकिन जैसा
लेकिन सही निशाना जो वर्ण व्यवस्था में ब्रह्म के मुंह से आए वो छोड़कर बाकी सबको उनके पांव के तले कुचलना है, इसलिए नए कानून लाए।
आ, लेकिन ये जो एनपीआर जो हो रहा है, जिसका इतना भय लोगों के बीच में है और आप इतने आ, आ, शिद्दत से इस पूरे आंदोलन में शिरकत कर रहे हैं, इस एनपीआर, सीएए और एनआरसी की खिलाफत कर रहे हैं, तो आ, क्या लगता है आपको कि आ, इसमें क्या उपचार होना चाहिए? क्या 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 किस मांग के साथ ये आंदोलन चल रहा है?
नहीं, मैं देश भर के लोगों को कह रहा हूं कि जो आएगा, जो एनपीआर के रूल्स लेके आएगा, उसको हमें जवाब नहीं देना है, उसको नमस्कार करके वापस भेजना है। जो सरकार करे करे। महात्मा गांधी ने 1907 में ये अफ्रीका में नकारा था ऐसा रजिस्टर, तो गांधी जी ने कहा नहीं, हम जेल में जाएंगे, हम मरेंगे, लेकिन ये कानून नहीं मानेंगे। तो हम भी लोगों को गांधी जी का ही आदर्श देके गांधी जी के रास्ते पर चलने के लिए लोगों को मैं आह्वान कर रहा हूं, आपके माध्यम से भी आह्वान कर रहा हूं कि ये कानून हमें मानना नहीं। जो कानून संविधान विरोधी है, जो कानून बहुसंख्यक लोगों पर अन्याय कर रहा है और जो कानून किसी एक जहरीली मकसद से लाया जा रहा है कि हम सबको, यानी फिर मैं दोहराता हूं कि वर्ण व्यवस्था की जो ब्राह्मण, जो ब्रह्मा के मुंह से आए वो छोड़कर बाकी सभी हिंदू तबके को उनके वोटिंग राइट, संविधान ने दिए हुए सभी राइट छीन लेना है। क्योंकि गोलगोल करके किताबें, बंच ऑफ थॉट्स, वो कहते हैं शूद्रों को, ईसाई को मत का अधिकार की जरूरत क्या है, विधानसभा की भी जरूरत नहीं, सिर्फ एक ही विचार से चलने वाली, एक विचारधारा से चलने वाली सरकार चाहिए और वो मनुवादी सरकार चाहते हो। भागवत भी वही कहता है, भागवत कहता है कि आरक्षण की जरूरत क्या है। नागपुर जैसे रेशम बाग की जो शक्ति है और इन्होंने आज देश कर जो 6000 साल में नहीं कर सके वो अभी कर रहे हैं और हम लोग सब सोए हैं। मैं आपके माध्यम से सभी बहुजनों को, मुस्लिमों को, दलितों को, आदिवासियों को विनती करता हूं, अरे जागो। किसी भी हालत में एनपीआर, एनआरसी, सीएए के इंक्वायरी में रिप्लाई नहीं देगा। नम्रता से कहेंगे हम संविधान के दायरे में अहिंसात्मक पद्धति से महात्मा गांधी ने दिखाए मार्ग से ये कानून को विरोध करेंगे, चाहे वो सरकार हमें जेल भेजे, चाहे वो सरकार हमें मारे, लेकिन हम ये कानून नहीं मानेंगे।
एक बात है सर कि जैसे इस जिस भूमिका को आप समझा रहे हैं, लोग ये अब पूछने लगे हैं कि यदि ऐसा करते हैं तो क्या ये सरकार के खिलाफ या कानून के खिलाफ कोई गुनाह नहीं होगा?
ऐसा है कि कानून का मकसद क्या होता है? न्याय की तरफ ले जाना है, सर्वसमावेशकता के तरफ ले जाना है, उसको कहते हैं बेरीज। वजाबाकी करने के लिए कानून नहीं होता कोई, और किसी दो व्यक्ति के भेजे से आया हुआ कानून नहीं है वो। It is lawlessness, it is not law. किसी दो या चार व्यक्ति के बुद्धि से, छोटी बुद्धि से एक आधा कानून बनता है तो वो लॉलेसनेस है, ऐसा सॉक्रेटिस ने भी कहा है। तो इसीलिए वो कानून जो इनके मर्जी से चंद लोगों के बुद्धि से आता है, वो 135 करोड़ लोगों को यदि उसके उनके ऊपर अन्याय करता है।
एक बात कही जा रही है कि ये जो नया नागरिकता संशोधन कानून जो आया है, इसको आप जैसे जितने लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग हैं, ये कहने लगे हैं कि भाई ये तो संविधान के खिलाफ है, उसकी मूल भावना के खिलाफ है, लेकिन सरकार कह रही है कि ये नागरिकता देने का कानून है, छीनने का कानून नहीं है। तो आपकी प्रतिक्रिया कैसे बनती है?
मैं तो कितने दिन से सबको आह्वान कर रहा हूँ कि मोदी शाह ने जब से गुजरात का कारोबार संभाला, भारत का कारोबार संभाला, इतने झूठे नेता दुनिया में भी नहीं हो गए, भारत में भी नहीं हुए, वो सरासर रात दिन झूठ बोलते हैं। तो इसीलिए वो कहते हैं कि ये कानून बनाया तो हमने मानना चाहिए, ये गलतफहमी है। मेजॉरिटी का मेजॉरिटेरियन यदि होता है तो वो हमने मानना नहीं चाहिए। मेजॉरिटी का मतलब ऐसा नहीं है कि आप वोट सूट किसी के ऊपर अन्याय करेंगे, तो वो भी नहीं है। ऐसा कानून करने की आपको इजाज़त नहीं। और सब जाति धर्म के लोगों को मैं फिर से दोहराता हूँ कि ये कानून मुसलमानों के खिलाफ ये बहाना है, हम सभी के खिलाफ ये है, हम सब लोग उसका निशाना है। और हम सब लोगों को संपत्ति से, वोटिंग से, संविधान के राइट से दूर करना, डिप्राइव करना, ये सब इनका छलकपटी चाल है इनकी, और ये कानून हम नहीं मानेंगे।
लेकिन एक बात है सर कि जैसे नागरिकता का रजिस्टर होना या फिर नागरिकों की एक सूची बनना, क्या ये बुरी बात हो सकती है?
तो इसीलिए इसके पहले भी गिनती हो गई है, रजिस्टर बनाया क्या नहीं मुझे मालूम नहीं। तो वो जो गिनती हुई उससे हम कहाँ खड़े हैं? अभी अमित अर्जुन सेन गुप्ता का एक रिपोर्ट था कि जिसमें उन्होंने कहा था, वो सर्वे था, उन्होंने कहा था कि 80 परसेंट लोग इस देश के हर दिन 20 रुपए में रहते, 20 रुपए के अंदर 20 रुपए भी खर्च नहीं कर सकते। तो ये सर्वे, ऐसा सर्वे होने में कोई दिक्कत नहीं, आज भी नहीं। लेकिन वो जो उन्होंने अमेंडमेंट करके, ये जो मैंने कानून बताया अभी, ये कानून जो अमेंडमेंट करके लाए हैं, ये सरासर झूठ है, ये सरासर अन्याय है और ये सरासर सभी जाति धर्म के लोगों के खिलाफ है।
एक बात है कोलसे पाटिल साहब, बिल्कुल इस बात के लिए स्पष्ट है कि यदि नागरिकता का कोई सूची बनती है, ये कोई बुरी बात नहीं, लेकिन इससे पहले भी आ, हमारे यहाँ इस तरह के एक्सरसाइज हुए हैं। BG Kolse Patil साहब जिनसे हमें बातचीत कर रहे थे, उनका एक स्पष्ट मानना है कि इसके पीछे एक बड़ा षड्यंत्र है और इस षड्यंत्र को भी वे बताते हैं। मतलब ये समझने में आ, कोई आ, इस तरह की देर नहीं लगती कि ये पूरा का पूरा मामला कानूनी कम और राजनीतिक ज़्यादा है। अगर ये राजनीति है तो हम कोलसे पाटिल साहब से थोड़ा सा और भी समझेंगे। बिल्कुल अंतिम मुद्दा सर, अंतिम रूप से हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि या ये पूरा जो एक्टिविज्म है, क्या ये पॉलिटिकल एक्टिविज्म है?
हम कर रहे हो पॉलिटिक्स से, पॉलिटिक्स से सेवा कौन कौन जिंदा रह सकता है? हमारा तो पॉलिटिकल नहीं है, मैं सामाजिक हित से, सामाजिक हित में ये काम कर रहा हूँ और जिस तबके से मैं आया हूँ, जिस झोपड़पट्टी से मैं आया हूँ, उन झोपड़पट्टी के लोगों की हालत मुझे सहा नहीं जाती, देखा नहीं जाती, इसलिए मैं उनके लिए काम कर रहा हूँ। वो मुस्लिम हो, दलित हो, आदिवासी हो और सभी जाति धर्म के गरीब हो, उनके खिलाफ ये कानून है, इसलिए हम काम कर रहे हैं। वो हमको भले अर्बन नक्सलाइट कहे, कुछ भी कहे, उनको कहने में क्या लगता है? वो तो आज भी एक मेरी क्लिप तोड़ मरोड़ के दिखा रहे हैं कि मोदी शाह को डरो मत। बिल्कुल मैं सही कहता हूँ, मोदी शाह को डरने की जरूरत क्या है? जब आर्टिकल 19 हमें अधिकार देता है कि हम संविधान के दायरे में अहिंसात्मक आंदोलन करने में हमें हमारा निजी राइट है, मूलभूत अधिकार है, तो वो आंदोलन करने में या जब वो आंदोलन करते हैं तो मोदी शाह चाहे हमें जेल में डाले, लेकिन उनको डरने का सवाल कहाँ आता है? हम सब मिलके यदि रास्ते पर आते हैं, संविधान के दायरे में, अहिंसात्मक दायरे में आते हैं, तो हमारा बाल भी बाका नहीं कर सकते।
अगर संवैधानिक दायरे में अपने हकों के प्रति लोग खड़े होते हैं तो ये उनका संवैधानिक अधिकार है। से यदि कोई भी आंदोलन लोकतांत्रिक ढंग से अगर संविधान के दायरे में चलता है तो ये नागरिकों के अधिकार का क्षेत्र है। और ये बातचीत हो रही थी आवाज़ विशेष में इस समय सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति BG Kolse Patil साहब से। कोलसे पाटिल साहब, आप हमारे साथ आए, हमसे बातचीत की, इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
मित्रों, आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ, प्रोग्राम आगे भी जारी है।